प्यारे मित्रों नमस्कार। जब कभी आप संतों की वाणी सुनते हैं, हमेशा यह भी स्मरण रखिएगा कि वे वचन किन परिस्थितियों में और किन व्यक्तियों से कहे गए हैं, उस पर बहुत कुछ निर्भर करेगा। तो संत के उपदेश केवल संत पर ही निर्भर नहीं करते, जिससे बात की जा रही है उस पर भी निर्भर करते हैं। कबीर साहब के वचनों में आपने देखा होगा, कभी वे कहते हैं सुनो हे भाई, तब वे सामान्य जनता से बात कर रहे हैं। बड़ा प्रेमपूर्ण, मित्रतापूर्ण, भाईचारापूर्ण उनका संबोधन होता है। कहीं पर वे कहते हैं सुनो हे संतो, तब वे कोई ऐसी बात कह रहे हैं जो परम ज्ञान को पाकर ही जानी जाती है। जो सिद्ध अवस्था को प्राप्त हो गए हैं, जिनके भीतर परम संतुलन उपलब्ध हो गया है, उनको एड्रेस कह करके कहे गए वचन हैं वे। कभी कभी वे कहते हैं सुनो भाई साधो। उनके बहुत से पद साधुओं को संबोधित करके गए हैं, साधुओं को, साधिकाओं को, जो साधना कर रहे हैं, जो अंतर्यात्रा के मार्ग पर, ध्यान और समाधि के मार्ग पर अग्रसर हैं, उनसे वे ध्यान की विधियां कहते हैं कि किस प्रकार से साधना करना है, कब तक साधना करना है। कभी-कभी फिर बड़े उच्च कोटि के साधकों से वे बात कर रहे हैं, तब वे ऐसा भी निर्देश देते हैं कि अब साधना को छोड़ दो। उनके कई वचन अपनी पत्नी को संबोधित करके कहे गए हैं। उनमें अक्सर ऐसी बातें हैं जो स्त्री साधिकाओं के लिए बड़े काम की होंगी। और कभी-कभी तो संत कबीर स्वयं का ही नाम लेके कहते हैं। वो बात इतनी ऊंची है कि किसी और से कही नहीं जा सकते। कबीर साहब स्वयं को ही कह रहे हैं, और तो कोई समझ ना सकेगा। अद्वैत की बात, निर्वाण की बात, कैवल्य की बात, बड़ी विरोधाभासी और कंट्राडिक्टरी, वो स्वयं ही जान सकते हैं बस। आज कबीर साहब के जिस पद को हम समझने जा रहे हैं, उसमें उन्होंने साधुओं को संबोधन किया है। अपने ऐसे शिष्यों से बात कर रहे हैं जो काफी साधना कर चुके, एक मैच्योरिटी और परिपक्वता उनमें आ चुकी है। उनसे कह रहे हैं साधो सहज समाधि भली। हे साधको, तुमने शुरुआत में प्रयास और प्रयत्न से ध्यान पाना सीखा, समाधि की अवस्था पानी सीखी। शुरुआत में वही जरूरी था, हमें कुछ सहारा लेना पड़ता है, कुछ करना पड़ता है, लेकिन एक दिन ऐसा आना चाहिए कि ध्यान और समाधि हमारा सहज स्वभाव हो जाए, हमें कुछ करना ना पड़े, अपने आप घटित हो।
तो कबीर अपने हृदय की गहरी बात कह रहे हैं, साधो सहज समाधि। सहज का अर्थ है निष्प्रयत्न, सरल, सुगम, जो अपने आप घट रही है, स्पॉन्टेनियस। जब हम साधना शुरू करेंगे उसमें तो प्रयास होगा, हम करेंगे तो होगा, नहीं करेंगे तो नहीं होगा। लेकिन अंततः एक दिन ऐसा आना चाहिए, वही हमारा परम लक्ष्य है कि जब हमें करना ना पड़े। कोई व्यक्ति समझो शुभता की साधना कर रहा है, अच्छे होने की साधना कर रहा है, बुराइयों को, दुर्गुणों को छोड़ रहा है, लेकिन एक दिन ऐसा आना चाहिए, लक्ष्य उसका यह है कि उसे फिर कुछ छोड़ना ना पड़े और कुछ पकड़ना ना पड़े। शुभ होना, शिवम होना उसका सहज स्वभाव हो जाए, तब साधना पूरी हुई। जब तक हम कुछ कर रहे हैं तब तक साधना पूरी नहीं हुई। समझो कोई बीमार है, वह दवाई लेता है, औषधि लेता है, लेकिन ये टारगेट तो नहीं हो सकता कि जिंदगी भर औषधि लेता रहे। अगर वास्तव में औषधि काम कर रही है, एक क्षण ऐसा आना चाहिए जब सारी दवाइयां छूट जाएं, अस्पताल जाने का चक्कर भी छूट जाए, अब वह वास्तव में स्वस्थ हो गया। तो याद रखना, हम जिसे समाधि कहते हैं वह भी एक प्रकार की औषधि है। मन हमारा व्याधि है, बीमारी है। तो जब तक मन है तब तक हमें ध्यान की, समाधि की साधना करनी होगी। जिस दिन वस्तुतः हम मन के पार उठ गए, फिर ये दवाइयों की बोतलें भी व्यर्थ हो गईं। तो कबीर उच्च कोटि के साधकों से कह रहे हैं, साधो सहज समाधि भली। अब सहज हो रहो, तुमने बहुत साधना कर ली। जरा याद करें, आपने कभी साइकिल चलानी सीखी होगी, शुरुआत में कितना प्रयास करना पड़ता है, वो भूल भूल जाते हैं। ब्रेक लगाने की याद रखो तो पैडल चलाना भूल जाते हैं, पैडल चलाओ तो हैंडल मोड़ना भूल जाते हैं, हैंडल मोड़ रहे थे घंटी बजाना भूल जाते हैं। कार ड्राइविंग आपने सीखी होगी, कितना मुश्किल लगता है ये एक्सीलेटर और ब्रेक और स्टीयरिंग व्हील और सड़क पे चलते लोग, किस किस का ख्याल रखो। फिर धीरे धीरे आप अभ्यस्त हो जाते हैं, एक्सपर्ट हो जाते हैं। फिर आप साइकिल या कार ऐसे चलाने लगे कि कुछ पता ही नहीं चलता, अपने आप हैंडल ठीक जगह से मुड़ जाता है, अपने आप समय आने पर ब्रेक लग जाता है। हर चीज का याद नहीं रखना पड़ता। फिर तो आप गीत गुनगुनाते हुए भी कार चला सकते हैं, फिर तो आप फोन पे बात करते हुए भी कार चला सकते हैं, फिर तो मित्रों से गपशप करते हुए भी कार चला सकते हैं। अब कार का चलना सहज हो गया।
तो शुरुआत में जो लोग सहज योग की साधना करने लगते हैं उनके साथ मुश्किल है। वो ऐसे लोग हैं जो कह रहे हैं अच्छा हमने तो देखे हैं सहज ड्राइवर, मोबाइल पर बात करते जाते हैं, गपशप करते जाते हैं और गाड़ी भी चलाते जाते हैं, हम भी ऐसा ही चलाएंगे। अगर शुरुआत में तुमने इस प्रकार गाड़ी चलाई तो घर न पहुंच के कहीं अस्पताल पहुंच जाओगे। शुरुआत में तो एक एक चीज का ध्यान रखना होगा, बड़ा श्रम करना होगा। हाँ, एक दिन आएगा कि बिना श्रम के गाड़ी चलने लगेगी, तुम्हें पता ही ना चलेगा, ऐसा लगेगा अपने आप चल रही है। और कल्पना कीजिए एक छोटे बच्चे की जो चार हाथ पैर पर घिसटता है, अब उसकी उम्र हो गई, सवा साल का हो गया, उसकी माँ कहती बेटा खड़ा हो, उसकी हिम्मत नहीं पड़ती खड़े होने की। जिज्ञासा तो है कि सब लोग दो पैर पे कैसे चल रहे हैं, लेकिन अपने आप पे भरोसा नहीं आता कि मैं चल पाऊंगा। उसकी माँ सहारा देती है, उंगली पकड़ती है, ढाढ़स बंधाती है और उसे चलाती है। डगमगाता डगमगाता चलता है, कई बार गिरता है, चोट खाता है, दर्द होता है, फिर हिम्मत करता है, फिर उठता है। दो चार महीने में धीरे धीरे वो डगमगा के चलना सीख जाता है। फिर उसकी माँ अपना हाथ छुड़ाना शुरू करती है और कहती है अपने आप चलो, बिना सहारे के चलो। बच्चा घबराता है, गिरता पड़ता भी है, चोट भी खाता है, लेकिन अंततः एक दिन चलना सीख जाता है। उस समय उसको कितना कठिन लगता होगा, दो पैर पर खड़ा होना उसके लिए सर्कस के करतब से कम नहीं है। फिर जब वो बड़ा हो गया, उससे पूछें चलना बहुत कठिन काम है क्या? वो कहेगा कैसी बात करते हैं आप, चलने में क्या कठिनाई, सोचना भी नहीं पड़ता, जब जरूरत पड़ती अचानक खड़े होते हैं चलने लगते हैं। हम कहते हैं तुम्हें बड़ा ख्याल करना पड़ता होगा, बायां पैर पहले रखें कि दायां। वो कहेगा कभी सोचा ही नहीं, सब अपने आप हो जाता है बड़े सहज तरीके से। याद रखना एक दिन सहज नहीं था ये, धीरे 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 सहज हो गया। तो सहज योग से शुरुआत नहीं की जा सकती, पर सहज योग पर समापन होना चाहिए। योग ही मत साधते रहना और विधियां ही नहीं करते रहना, वरना गोरख धंधे में उलझ जाओगे। लक्ष्य याद रखना, जब विधि कर रहे हो तब भी याद रखना कि अंततः विधि के पार चले जाना है। जब दवाई ले रहे हो तब भी याद रखना एक दिन दवाई छूट जानी चाहिए, तभी ठीक स्वास्थ्य उपलब्ध हुआ। तो सहज का अर्थ है स्पॉन्टेनियस, सरल, सुगम, जो अपने आप स्वतः हो रहा है बिना किसी श्रम के। सहज का एक और दूसरा प्यारा अर्थ है जो हमारे संग ही जन्मा।
संतों ने भीतर के अनाहत नाद को सहज कहा है। हम साथ लेकर ही आए। आपने दो शब्द सुने होंगे, अग्रज और अनुज, बड़े भाई और छोटे भाई के लिए। जा का मतलब होता है जन्मा, अग्रज यानी पहले जन्मा, और अनुज, अनुज पीछे जन्मा। अनु का मतलब अनुयायी, पीछे आने वाला, अग्र यानी पहले आने वाला। तो बड़े भाई को अग्रज, छोटे भाई को अनुज कहा जाता है। सहज किसको कहा जाएगा? जो संग साथ जन्म लिया। हमारा भीतर का चैतन्य, उसमें गूंजता ओंकार, उसमें छाया आलोक, हम साथ ही लेकर आए हैं, यही है सहज। कबीर साहब आगे उसी तरफ इशारा करते हैं, कहते हैं गुरु प्रताप जा दिन से जागी, दिन दिन अधिक चली। ये समाधि गुरु की कृपा से इसकी विधि मिली और दिन दिन ये बढ़ती चली गई, धीरे धीरे सहज और सहज और सहज होती चली गई। जह जह डोलों सो परिक्रमा, जो कुछ करो सो सेवा। अब तो कहीं परिक्रमा करने नहीं जाता, कोई मंदिर नहीं जाता, मस्जिद नहीं जाता। जो व्यक्ति स्वस्थ हो गया वो अस्पताल क्यों जाएगा? जो कछु करूं सो सेवा। कहते हैं अब तो मैं जो कुछ भी कर रहा हूं वही मेरे जीवन की सेवा है, वही मेरा धर्म है। मेरे साधारण कर्म जीवन के अब सेवा स्वरूप हो गए परमात्मा की। जब सोवों तब करो दंडवत, पूजों और न देवा। जब सोता हूं जमीन पर तब दंडवत प्रणाम हो गया प्रभु को। अलग से कोई दंडवत नहीं करना पड़ता, अलग से कहीं जाकर झुकना नहीं पड़ता। सब चीजें सहज और सामान्य हो गई, प्रभु के चरणों में अर्पित हो गई। जब सोवों तब करो दंडवत, पूजूं और न देवा। किसी अन्य देवी देवताओं को अब मैं नहीं पूछता। अब तो सारा जीवन का सौंदर्य मेरे लिए दिव्यता से ओतप्रोत है। भगवत्ता ही भगवत्ता सर्वत्र है, भीतर भी और बाहर भी। किसकी पूजा करूं, किसको छोड़ूं? सारा जीवन अत्यंत सम्मान योग्य है, गहन आदर और अहोभाव से भरे हुए हैं। सारा जीवन ही एक पूजा बन गई। वर्क इज वर्शिप, कर्म ही पूजा हो गए। कबीर साहब सुन के शिष्यों ने बहुत कहा कि अब आप कपड़ा बुनना छोड़ दीजिए, बाजार जाना छोड़ दीजिए, अच्छा नहीं लगता। आप जैसा महान सदगुरु इस सामान्य सा कर्म करता है। कबीर साहब ने कभी अपना काम न छोड़ा। उन्होंने कहा ये तो मेरी पूजा है। बाजार में राम आएंगे, ग्राहक को वे राम कह के पुकारते थे कि परमात्मा तुम्हारे लिए सुंदर कपड़ा बुना है। झीनी झीनी बीनी रे चदरिया, हे प्रभु इस कपड़े को ले जाओ, बड़ा सुखदाई।
उनका कपड़ा बुनना भी पूजा का कर्म है। राम नाम रस बीनी चदरिया, ये धागे ही नहीं है ताना बाना, इसमें परमात्मा को बुन दिया है, अपनी समाधि को बुन दिया है। आगे कहते हैं, कहो सो नाम सुनो सो सुमरन। अब मैं अलग से ईश्वर का नाम नहीं लेता, जो कुछ भी कहता हूं वह उसी का नाम है। भारत में अद्भुत परंपरा रही, हिंदुओं में भी मुसलमानों में भी, सारे बच्चों के नाम ईश्वर के नाम ही रखे जाते थे। हिंदुओं के पास ग्रंथ है विष्णु सहस्त्र नाम, सूफियों के पास एक ग्रंथ है जिसमें अल्लाह के सौ नाम है। सभी बच्चों को प्रभु के ही नाम दिए जाते थे, बताने के लिए कि प्रभु के अतिरिक्त यहाँ कोई और है नहीं। तुम जिसका भी नाम ले रहे हो हरि का ही नाम ले रहे हो। कबीर कहते अब मैं अलग से प्रभु प्रभु नहीं पुकारता, अब तो मैं जिससे भी मिल रहा हूं, बात कर रहा हूं, जिसका भी नाम ले रहा हूं, परमात्मा से ही संबंधित हो रहा हूं। कहो सो नाम सुनो सो सुमरन। अब जो कुछ भी सुनता हूं उससे उसी की याद आती है। जब से प्रभु को जाना है निरंतर उसकी याद बनी है। भाव मिटाओ दूजा, अब दूजा भाव मिटा दिया, गिरह उजाड़ एक समलेखों। अब तो गृहस्थी और जंगल, मकान और मंदिर सब समतुल्य हो गए, कोई भेदभाव ना रहा। अद्वैत की ऐसी अद्भुत घोषणा तो उपनिषद के ऋषि भी ना कर सके जैसी कबीर साहब ने की। अद्भुत है ये वचन, कहो सो नाम सुनो सो सुमरन, खाओ पियो सो पूजा। अब जो कुछ भी खाता हूं पीता हूं, समझो प्रभु को ही भोग लगा रहा हूं। मैं स्वयं खाऊं या किसी को खाना खिलाऊं। कबीर बड़े शौकीन थे, जो भी उनसे मिलने आते शिष्यगण कहते कि भोजन करके जाइए। मंदिर में जाके पत्थर की मूर्ति को क्या भोग लगाना, चारों तरफ जीते जाते जीते जागते देवी देवता घूम रहे हैं। तुमने किसी को भोजन करवा दिया, प्रभु को ही भोग लगवा दिया। तुमने एक मुरझाते हुए पौधे में पानी दे दिया, परमात्मा की सेवा हो गई। आंख न मूंदो कान न रोंधो, तनिक कष्ट नहीं धारो। कहते अपना तो मैं कान बंद करता ना आंख बंद करता, जरा भी कष्ट नहीं उठाता साधना के नाम पर। खुले नैन पहचानो, हंस हंस सुंदर रूप निहारो। पहले ध्यान में डूबकर निराकार में प्रभु को जाना था, अब खुली आंखों खुले कानों इस साकार जगत में उसी परमात्मा को जान रहा हूं। साधना की शुरुआत स्व में डूबने से होती है और साधना का समापन सर्व में लीन हो जाने से होता है।
शबद निरंतर से मन लागा, मलिन वासना त्यागी। और भीतर के ओंकार से ऐसा मन लग गया, चित्त रम गया कि मलिन वासनाएं मुझे त्याग के चली गईं। बड़ी अद्भुत घटना। जिस काम क्रोध लोभ मोह को मैं छोड़ने की सोचता था पहले, अब ढूंढता भी हूं तो वे मिलते नहीं। मलिन वासना त्यागी, वे लोग मुझे छोड़ के चले गए, उन्होंने मेरा त्याग कर दिया। उठत बैठत कबहू न छूटे, ऐसी तारी लागी। अब तो ऐसी समाधि लग गई कि उठूं बैठूं कि कुछ भी करूं, वो छूटती ही नहीं। सदा सदा है वही सहज है, जो कभी कभी होगी वो असहज ही होगी। आगे कहते हैं कबीर साहब, कहे कबीर यह उन्मन रहनी, सो प्रगट कर गाई। सुख दुख से कोई परे परम पद, तही पद रहा समाई। सुख दुख के पार, मन की सभी स्थितियों के परे परम पद में स्थित हो गए, उस साक्षी चैतन्य में रम गए। भीतर बाहर का भी भेद मिट गया। अब तो बस एक ही है, अब कोई क्रियाकांड नहीं, कोई विधि विधान नहीं, सब कुछ सहज हो गया। तो प्यारे मित्रों, आपको भी स्मरण दिला दूं, हम जो भी विधियां करते हैं, प्रयोग करते हैं, याद रखना अंतिम लक्ष्य सहज हो जाना है। अक्रिया में, निष्क्रियता में और कर्म करते हुए सक्रियता में भी कोई भेदभाव ना रह जाए। ध्यान या समाधि 24 घंटे में से आधा घंटा एक घंटे की घटना ना हो, 24 घंटे पर फैल जाए। कबीर के इन अद्भुत वचनों को स्मरण रखना। धन्यवाद।